Welcome to one day exam classes. देखिए, Railway Group D का एग्जाम आपका 17 अगस्त से स्टार्ट होने वाला है, इसलिए हमने आपके लिए Science स्पेशल की सीरीज को स्टार्ट किया है, क्योंकि साइंस के 25 क्वेश्चन आपके सिलेबस में रखे गए हैं। तो साइंस को आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिए, क्योंकि साइंस के 25 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। जिन भी स्टूडेंट ने 25 में से 20 क्वेश्चन सही कर लिए हैं, वे Railway Group D में बेहतर नंबर लेकर के आएंगे। इसलिए आज हम आपको रेलवे द्वारा पूछे गए पिछले सालों के 25 महत्वपूर्ण साइंस के क्वेश्चन कराने जा रहे हैं। ये हमारा सेट नंबर 4 है। इसके पहले भी हमने आपको Science स्पेशल के 3 वीडियोज कराए हैं, जिसे आप लोग प्ले में जाकर के वहां पर से देख लीजिएगा। तो चलिए प्रयास करिए, क्या आप इन 25 क्वेश्चन में से 20 क्वेश्चन को सही कर पा रहे हैं कि नहीं। आज का देखिए पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, इसका आपको चुनाव करना है। ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, चारों ऑप्शन में आप देख रहे हैं स्मॉल जी के बारे में चर्चा की गई है। तो चलिए सबसे पहला प्रयास आप लोग करिए। देखिए आप सभी को मालूम है पृथ्वी से ऊपर जाने पर भी जी का मान जो है वो घटता है और पृथ्वी से नीचे जाने पर भी जी का मान घटता है। इसलिए पहला वाला ऑप्शन देख रहे हैं, ऊंचाई पर जाने पर जी का मान जो है चेंज होता है और गहराई पर जाने पर भी जी का मान चेंज होता है। तो पहला और लास्ट वाला ये दोनों कथन सही है। आपसे असत्य कथन की पहचान करने को आए। अब देखिए तीसरे वाले ऑप्शन में दिया गया है जी का मान जो है वो पृथ्वी के द्रव्यमान पर निर्भर करता है। तो सबसे पहले फार्मूले की ओर जाते हैं। स्मॉल जी बराबर होता है कैपिटल जी और M E upon R E का स्क्वायर, ठीक है। जहाँ पर जी क्या है, सर्वाधिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक है, और एम ई क्या है यहाँ पर पृथ्वी का मास है, और आर ई क्या है, पृथ्वी की त्रिज्या है। तो स्मॉल जी जो है वो पृथ्वी के मास और पृथ्वी की त्रिज्या पर निर्भर करता है। तो तीसरे वाले में तो लिखा गया है पृथ्वी के द्रव्यमान पर निर्भर करता है, यही बात बिल्कुल सही है। तो तीन यहाँ पर कथन सही हो गए और यहाँ पर गलत कथन कौन सा होगा, दूसरा वाला ऑप्शन जो है वो गलत कथन होगा। जी का मान जो है गिरती हुई वस्तु के द्रव्यमान पर निर्भर करता है, ये बात बिल्कुल गलत है। वस्तु के द्रव्यमान पर जी का मान निर्भर नहीं करता है, ठीक है। तो गलत कौन सा है, दूसरा वाला ऑप्शन। अब आप एग्जाम्पल के थ्रू समझिए। मान लीजिए किसी पहाड़ी से आप एक पत्थर को नीचे गिरा रहे हैं और एक पेपर के टुकड़े को नीचे गिरा रहे हैं। मान लीजिए ये जो है पत्थर 10 केजी का है और पेपर जो है वो 10 ग्राम का है। अगर हम वायु का प्रभाव नगण्य मान लें या फिर निर्वात में दोनों गिराते हैं तो दोनों जो है पृथ्वी पर एक समान समय पर गिरेंगे, चाहे ये 10 किलो का हो या 10 ग्राम का हो। एक पहाड़ी से समान ऊंचाई से अगर आप नीचे गिराएंगे तो दोनों एक साथ जमीन पर गिरेंगे। इसलिए यहाँ पर से प्रूव होता है कि जो वस्तु का द्रव्यमान पर जी का मान जो है वो डिपेंड नहीं करता है। लेकिन बात यहाँ पर ध्यान रखिएगा, निर्वात में आपको दोनों को नीचे गिराना है जहाँ पर वायु का प्रभाव नहीं हो। समझ गए आप? तो सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो नीचे आपको लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिखेगा, उसे दबाकर लाल से काली कर दीजिएगा और साथ ही साथ आप लोग बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो जाए। दूसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या अधातुओं का भौतिक गुण नहीं है, इसकी आपको पहचान करना है।
देखिए प्रश्न को आप लोग लास्ट तक पढ़ा करिए एग्जाम हॉल पर। अब रेलवे बहुत ऐसे क्वेश्चन आपको डालेगा जहां पर आपसे पूछने का प्रयास करता है, नहीं है, डायरेक्ट नहीं पूछता है। तीन ऑप्शन में बात सही लिखी जाएगी, एक गलत लिखी जाएगी, उसकी आपको पहचान करनी है। तो अब देखिए तीन ऑप्शन में अधातुओं के भौतिक गुण को रखा गया होगा और एक ऑप्शन में नहीं रखा गया होगा। तो अधातुओं का निम्न गलनांक और क्वथनांक होता है, ये बात बिल्कुल सही है। ऊष्मा और विद्युत के कुचालक होते हैं अधातुएं, ये सही है। आघात वर्धनीयता और तन्यता नहीं होती है अधातुओं में, ये बात बिल्कुल सही है। तो इसमें से भौतिक गुण जो नहीं है ये केवल ठोस अवस्था में होते हैं, ये बात जो है बिल्कुल गलत है। ये भौतिक गुण इसका नहीं है, ये ठोस अवस्था में होते हैं, लिक्विड अवस्था में होते हैं और गैस अवस्था में होते हैं। तो देखिए यहाँ पर केवल लगा दिया ना, केवल का मतलब केवल ठोसी अवस्था में होने चाहिए, ऐसा नहीं है। अगर हम बात करें अधातुओं में तो अधातुओं में ब्रोमीन आता है, तो ब्रोमीन तो देखिए द्रव अवस्था में होता है, लिक्विड में होता है। अगर हम अधातुओं की और बात करें तो हाइड्रोजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, गै ऑक्सीजन हो गया, क्लोरीन हो गया, ये सभी तो गैसीय अवस्था में होती हैं। तो केवल ठोस अवस्था की बात की है ना, तो ये तो गलत हो गया। तो सही ऑप्शन कौन सा होगा? पहला वाला, अधातुओं का भौतिक गुण कौन सा नहीं है, पहला ऑप्शन सही होगा। तीसरा क्वेश्चन है, वृक्षों में सामग्री के परिवहन में सहायक ऊतकों को क्या कहा जाता है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। जो वृक्षों में सामग्री को इधर से उधर ले जाता है उन ऊतकों का नाम आपको बताना है। तो उन ऊतकों को कहते हैं संवहनी ऊतक। इसके अंतर्गत आप जानते हैं जाइलम आता है और फ्लोएम आता है। तो जाइलम का काम क्या होता है? जैसे जड़ों से जल और खनिज को ले जाने का काम जो होता है उस संवहनी ऊतक का नाम है जाइलम। और जब खाना बन जाता है तो खाना को पूरे पेड़ में डिस्ट्रीब्यूट करने का काम जो होता है वो फ्लोएम ऊतक का होता है। तो ये अलग अलग भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है और डायरेक्ट इस ऊतक का क्वेश्चन भी आपसे एग्जाम में पूछा जाता है। तो इन दोनों ऊतकों का कहा जाता है? संवहनी ऊतक कहा जाता है। चौथा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या संक्रमण तत्वों की एक विशेषता नहीं है? चलिए चार ऑप्शन यहाँ पर रखे गए हैं, आप देख रहे हैं हम आपको एक ही सेट के सारे क्वेश्चन करा रहे हैं और आप यहाँ पर देख रहे होंगे लगभग तीन क्वेश्चन ऐसे आपको मिल चुके हैं जहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि विशेषता नहीं है। तो इसका मतलब तीन इसकी विशेषताएं होंगी। संक्रमण तत्व मतलब कि ट्रांजिशन एलिमेंट जो कि डी ब्लॉक के तत्व आते हैं, इनमें से अधिकांश का प्रयोग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है, ये बात बिल्कुल सही है। ये सभी धातुएं हैं और इनके क्वथनांक और गलनांक जो होते हैं उच्च होते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। ये ऊष्मा और विद्युत के सुचालक होते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। तो ये सभी वायवीय हैं, ये बात गलत है, तो ये विशेषता नहीं है। ज़्यादातर जो संक्रमण तत्व हैं वो ठोस अवस्था में पाए जाते हैं, वायु अवस्था में नहीं पाए जाते हैं। तो दूसरा वाला ऑप्शन जो है विशेषता नहीं रखता है। चलिए आपको आवर्त सारणी में दिखाते हैं कि संक्रमण तत्वों को कहाँ पर रखा गया है। तो देखिए ये हमारी आधुनिक आवर्त सारणी है जो कि मोजले के अनुसार है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जितने भी तत्व आपको पीले रंग से इतने दिख रहे हैं ये सभी डी ब्लॉक के तत्व हैं और इन्हें जो कहा जाता है वो ट्रांजिशन एलिमेंट या फिर संक्रमण धातुएं कहा जाता है। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिए स्कैंडियम से चालू होता है, एस से चालू होता है और सत्तावन से इकहत्तर और 89 से 103 तक यहाँ पर एफ ब्लॉक के तत्व रखे जाते हैं, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, लेंथेनाइट और एक्टिनाइट के कहते हैं। ठीक है, इसके इधर जो है आप देख सकते हैं ये सभी धातुएं हैं और जो बैंगनी रंग की यहाँ पर आपको जिग जैग लाइन दिख रही है, बैंगनी रंग की जिग जैग लाइन जितने तत्व रखे गए हैं, इसके इधर के तत्व जितने होते हैं वे धातुएँ होते हैं, और जिग जैग लाइन के राइट साइड में जितने भी आपको तत्व दिख रहे हैं ये सभी आपके अधातुओं में आते हैं। तो अधातुओं से भी क्वेश्चन पूछा गया, संक्रमण धातुओं से क्वेश्चन पूछा गया, तो इस प्रकार से पीरियोडिक टेबल थोड़ा सा आपके दिमाग में होनी चाहिए। पांचवा क्वेश्चन है, नीचे दिए गए चार विकल्पों में से तीन जो है विशेष तरीके से संबंधित हैं, जबकि एक जो है विमेल है, तो विमेल की आपको पहचान करनी है। स्तनधारी दिया गया है, सरीसृप आपको दिया गया है, पक्षी दिया गया है, शुतुरमुर्ग आपको दिया गया है। चलिए बताने का प्रयास करिएगा आप लोग इसमें से अलग कौन सा है। देखिए स्तनधारी भी एक वर्ग होता है जिसके अंतर्गत ढेर सारे आपके जीव जंतु आते हैं, सरीसृप भी एक वर्ग है और पक्षी भी एक वर्ग में आता है। शुतुरमुर्ग तो एक पक्षी है ना, तो ये तो पक्षी वर्ग के अंदर ही आएगा, तो ये तो एक आपका पक्षी का विशेष नाम हो गया ना, और तीन आपको ऊपर जो है वर्ग दिए गए, तो अलग कौन सा इसमें से अलग होगा? शुतुरमुर्ग, ठीक है, ये एक विशेष नाम दिया, नाम दे दिया गया, बाकी तीन आपको वर्ग दिए गए। चलिए कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा चमगादड़ जो है वो जो है इन चार ऑप्शन में से किसके अंतर्गत आता है? स्तनधारी में आता है, सरीसृप में आता है या पक्षी में आता है? चमगादड़ को आप लोग कमेंट बॉक्स में बताने का प्रयास करिएगा। छठवां क्वेश्चन है, मैग्नीशियम के 144 ग्राम में कितने ग्राम परमाणु मौजूद होते हैं, ये आपको बताना है। ऐसे क्वेश्चन मैंने आपको करने के लिए बताया हुआ है। कम से कम आप लोग एक से लेकर के तीस तक के तत्व जो हैं या फिर जितने आपको याद हो सकते हैं, लेकिन कम से कम आप लोग एक से लेकर तीस तक तत्वों के परमाणु क्रमांक को याद कर लीजिए और साथ ही साथ उनके द्रव्यमान संख्या को याद कर लीजिए, जैसा कि यहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ जाएगी। मैग्नीशियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? बारह होता है और इसकी द्रव्यमान संख्या चौबीस होती है। तो अब द्रव्यमान संख्या से आपको मालूम चलेगा कि 144 ग्राम में मैग्नीशियम के कितने परमाणु मौजूद हैं। तो 144 ग्राम बटे उसकी द्रव्यमान संख्या, तो 24 छक्के 144, मतलब कि 6 परमाणु मौजूद होंगे। सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन। तो कम से कम आप लोग एक से तीस तक याद करिए, जितने याद हो जाए उतने याद कर लीजिए। कम से कम एग्जाम के दृष्टिकोण से तीस तक तो आपको अवश्य याद होना चाहिए तत्वों के परमाणु क्रमांक और उनकी द्रव्यमान संख्या। सातवां क्वेश्चन है, एक तत्व की आयनन ऊर्जा किस पर निर्भर करती है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए। मैं आपको चौथा वीडियो करा रहा हूँ, लगभग तीन वीडियो में आयनन ऊर्जा से क्वेश्चन पूछा गया था। तो आयनन ऊर्जा मैंने आपको बताई थी ना, गैसीय अवस्था वाले परमाणु के सबसे कमजोर बांड का इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए जितनी आवश्यक ऊर्जा देनी पड़ती है उसे हम लोग आयनन ऊर्जा या फिर आयनन विभव या फिर आयनन एंथैल्पी कहते हैं। ये मैंने आपको याद कराया था। तो ये किस पर निर्भर करता है? ये केंद्रीय प्रभाव पर निर्भर करता है, केंद्र की ओर जो प्रभाव लग रहा है उस पर निर्भर करता है। या फिर अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आयनन ऊर्जा जो है वो परमाणु त्रिज्या पर निर्भर करती है। मान लीजिए किसी तत्व का जो है वो कोषों की संख्या बढ़ती जा रही है, एक कोष, दो कोष, तीन कोष, चार कोष, तो कोषों की संख्या बढ़ेगी तो परमाणु त्रिज्या ही बढ़ती जाएगी। तो जितना जो बाहर का इलेक्ट्रॉन होगा तो परमाणु त्रिज्या अगर बढ़ती जाएगी तो केंद्रीय प्रभाव कम होता जाएगा। भाई लास्ट वाला जो इलेक्ट्रॉन है उस पर जो है केंद्र का खिंचाव कम होता जाएगा, तो हम थोड़ी सी एनर्जी देंगे और इलेक्ट्रॉन को हम लोग अलग कर सकते हैं। तो जितना दूरी बढ़ती जाएगी उतना इलेक्ट्रॉन को अलग करना आसान हो जाएगा। तो केंद्रीय प्रभाव पर निर्भर निर्भर करती है, या कहीं पर आपसे परमाणु त्रिज्या लिख देना तो उस पर निर्भर करेगी। भाई नज़दीक होगा तो इलेक्ट्रॉन का आकर्षण ज़्यादा होगा, अगर दूर होगा तो इलेक्ट्रॉन जो है उस पर आकर्षण कम होगा। हम थोड़ी सी ऊर्जा देंगे और इलेक्ट्रॉन जो है वो अलग हो जाएगा। तो केंद्रीय प्रभाव पर निर्भर करती। आठवां क्वेश्चन है, देखिए आपको बताना है उस ऊतक की कोशिकाएँ जो बहुत सक्रिय होती हैं और इसमें घने कोशिका द्रव्य, पतली कोशिका रस भित्तियाँ, मुख्य नाभिक और कम रिक्तियाँ होती हैं, तो वो कौन सी ऊतक की कोशिकाएँ होती हैं ये आपको बताना है। अब देखिए पादप ऊतक दो प्रकार के होते हैं, एक आपका विभाज्योत्मक ऊतक। तो विभाज्योत्मक ऊतक की जो कोशिकाएँ होती हैं वो बहुत ज़्यादा सक्रिय होती हैं, बार बार समसूत्री विभाजन करती हैं और बढ़ जाती हैं। तो विभाज्योत्मक ऊतक जो होता है बहुत सक्रिय होता है, इसमें घने कोशिका द्रव्य होते हैं और कम रिक्तियाँ भी होती हैं। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन होगा पहला वाला ऑप्शन। दूसरे नंबर पे आता है स्थायी ऊतक। स्थायी ऊतक के अंतर्गत आपका एक सरल ऊतक आता है, एक आपका जटिल ऊतक आता है। तो सरल ऊतक में पेरेन्काइमा, कोरेन्काइमा, सक्रेन्काइमा आते हैं और जटिल ऊतक में जाइलम और फ्लोएम आते हैं। तो इस प्रकार से पादप ऊतक से काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं, इसे आपको अच्छे से पढ़ के एग्जाम में जाना होगा। नौवां क्वेश्चन है, तरंग का आयाम जो है वो क्या होता है ये आपको बताना है। तो तरंग की आयाम के देखिए परिभाषा लिखी गई है इन चार ऑप्शन में, अगर जो समझ जाएगा वो सही कर देगा। वीडियो को रोक करके आप प्रयास कर सकते हैं, चारों ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए। तरंग का देखिए आयाम क्या होता है, माध्यम के कणों द्वारा मध्य स्थान के किसी एक तरफ तय की गई अधिकतम दूरी जो होती है उसे हम लोग तरंग का आयाम कहते हैं। मान लीजिए ये तरंग है, ठीक है, इस प्रकार से आपने तरंग बना ली, तो मध्य स्थान के किसी एक तरफ, यहाँ पर इस तरफ ले लीजिए तो मैक्सिमम दूरी जो होगी वो इसका आयाम होगी, या फिर इधर कर लें तो मैक्सिमम दूरी इधर भी उसका सेम होगी, हर जगह आयाम सेम होगा। तो अधिकतम दूरी जो होती है उसे हम लोग आयाम कहते हैं, ठीक है। एक सेकंड में किए गए कंपनों की संख्या को हम लोग क्या कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं। कई बार आवृत्ति भी आपसे पूछी जाती है। दसवां क्वेश्चन है, ठोस कणों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। अब देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं ठोस कणों के संबंध में। वे यादृच्छिक रूप से गतिशील होते हैं। तो ठोस कणों के जो कण होते हैं, मान लीजिए कोई ठोस वस्तु है उसके कण जो होते हैं गतिशील नहीं होते हैं, तो ये बात तो गलत है। उनके बीच बड़े अंतराल होते हैं, तो बड़े अंतराल नहीं होते, बहुत ही कम उनमें अंतराल होते हैं, ना के बराबर, व्यवस्थित तरीके से विन्यासित होते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। ठोस के जो कण होते हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से विन्यासित होते हैं और उनमें अंतराल नहीं होते हैं, उनमें न्यूनतम आकर्षण बल होता है, ये बात बिल्कुल गलत है। उनमें बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्शन बल होता है।
तो जो बात सही है वो व्यवस्थित तरीके से विन्यासित होते हैं या फिर व्यवस्थित तरीके से लगे होते हैं, ये बात बिल्कुल सही है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, जानवरों के किस फाइलम या फिर संघ को फ्लैट वार्म या फिर चपटे क्रमिक रूप में कहा जाता है? अगर हम आपने हमारा पिछला वीडियो देखा होगा तो आप इस क्वेश्चन को सही कर सकते हैं, क्योंकि पिछले वाले सेट में आपसे फ्लैट वार्म की जगह पर टेप वार्म ने पूछा था। दोनों का मतलब सेम होता है, दोनों का मतलब होता है चपटे क्रम। जो कीड़े मकोड़े चपटे होते हैं उन्हें हम लोग फ्लैट वार्म संघ के अंतर्गत रखते हैं या फिर टेप वार्म कहते हैं। तो वो संघ का नाम बताना है आपको, ठीक है। सही ऑप्शन होगा प्लेटी हेलमिथेंस। ये मैंने आपको पिछले वाले सेट में कराया था, वहाँ पर टेप वार्म ने पूछा था, यहाँ पर फ्लैट वार्म पूछा, तो दोनों सेम ही है। इसके अंतर्गत आप प्लेनेरिया को रखते हैं, टीनिया, फैसियोला, इस प्रकार के आपके जीव आते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा छोटे होते हैं। इन्हें आप सूक्ष्मदर्शी से देख सकते हैं, ठीक है। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन लास्ट वाला ऑप्शन होगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, बल बटे द्रव्यमान को आप किस रूप में लिखेंगे? संवेग, त्वरण, विस्थापन, वेग, ये आपको बताना है। बल बटे द्रव्यमान, चलिए प्रयास करिए आप लोग। देखिए बल क्या होता है, एफ बराबर होता है एम ए के, और द्रव्यमान मतलब कि मास एम, तो एम से एम कट जाएगा, मास से मास कट जाएगा, बचेगा क्या, एक्सेलरेशन मतलब त्वरण। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा, दूसरा वाला। तो बल बटे द्रव्यमान को हम लोग त्वरण कहते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन है, पेशियों को हड्डियों से कौन जोड़ता है? उपास्थि को हड्डी से या फिर पेशियों को हड्डी से कौन जोड़ता है, ये आपको बताना है। तो ये संधि ऊतक होते हैं जो जोड़ने का काम करते हैं। इसमें आपको काफ़ी कंफ्यूजन होता होगा। देखिए हड्डियों से हड्डियों को जोड़ने वाले को हम लोग कहते हैं स्नायु, इंग्लिश में कहते हैं लिगामेंट, लेकिन पेशियों को हड्डियों से जोड़ने वाले को कहते हैं कंडरा, जिसे हम लोग इंग्लिश में कहते हैं टेंडन, ठीक है, टेंडन कहते हैं या फिर कंडरा कहते हैं, जो कि उपास्थि को हड्डी से जोड़ता है। अगर आपसे पूछेगा हड्डी को हड्डी से कौन जोड़ता है, तो स्नायु को सही कीजिएगा, जिसे इंग्लिश में कहते हैं लिगामेंट। तो दोनों को आपको कंफ्यूज नहीं होना है, याद करके आपको चलना है। चौदह नंबर क्वेश्चन है, विद्युत बल्ब का जो सूत्र है मतलब कि फिलामेंट है, आमतौर पर टंगस्टन का क्यों बनाया जाता है? तो विद्युत बल्ब आपने देखा होगा तो वहाँ पर टंगस्टन का फिलामेंट उसका होता है, तो किस कारण से होता है? ये चार ऑप्शन दिए गए हैं और चारों ऑप्शन देखिए आपको कंफ्यूज करने का प्रयास किया है कि कहीं आप गलत करके इसे चले जाएं। इसका सही ऑप्शन होगा, देखिए टंगस्टन की विशेषता होती है कि इसका उच्च प्रतिरोधकता होती है और गलनांक भी उच्च होता है। तो मैंने आपको याद कराया था टंगस्टन का गलनांक कितना होता है, 3422 डिग्री सेंटीग्रेड पर ही टंगस्टन जाकर कहीं पिघलता है और उससे पहले ही फिलामेंट हमारा जल जाता है। तो इसलिए फिलामेंट जो है टंगस्टन का बनाया जाता है, इसकी उच्च प्रतिरोधकता होती है और गलनांक भी उच्च होता है। सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, एक बस जो है वो 4000 न्यूटन के एक स्थिर बल से चलती है। बस द्वारा किया गया जो कार्य है वो 2000 जूल का है, तो बस द्वारा तय की गई दूरी आपको निकालनी है।
तो सबसे पहले आप समझिए आपको दिया क्या गया है। यहाँ पर देखिए न्यूटन में दिया गया आपको फोर्स दिया गया है, कार्य आपको डब्लू दिया गया है, निकालना क्या है दूरी मतलब एस आपको विस्थापन आपको निकालना है। तो कोई एफ डब्ल्यू एस से कोई फार्मूला बन रहा है क्या? वर्क का फार्मूला बनेगा डब्लू बराबर होता है एफ इंटू एस के, ठीक है। डब्लू देखिए आपको दिया गया है 2000 के, फोर्स आपको दिया गया है 4000 और दूरी आपको मतलब एस आपको निकालनी है, तो 2000 बटे चार हज़ार मतलब कि एक बटे दो बनेगा और एक बटे दो मतलब कि पॉइंट फाइव मीटर, तो पॉइंट फाइव मीटर की दूरी तय करेगी बस। सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन होगा हमारा चौथा वाला ऑप्शन। इस पर आप लोग ध्यान दीजिएगा, अगर वर्क जो है लंबवत हो रहा है मतलब ऊपर की डायरेक्शन में कार्य हो रहा है, तब वहाँ पर आपको एफ एस कॉस थीटा भी ध्यान देना है। लेकिन अभी तो बस सीधे चल रही है, रेखीय मोशन में चल रही है, तब यहाँ पर आपको एफ एस कॉस थीटा जो है वो यहाँ पर जीरो हो जाता है, तो जीरो हो जाएगा तो एफ एस हो जाएगा सीधे सीधे। लेकिन जब कॉस थीटा 90 हो जाएगा तो वर्क जो होता है वो जीरो हो जाएगा। आगे इस प्रकार का प्रश्न मिलेगा, वहाँ पर आपको समझाने का प्रयास करेंगे। सोलह नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु जो है वो आयरन क्लोराइड से लोहे को विस्थापित नहीं करेगी? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो यहाँ पर देखिए जस्ता, चांदी, एल्युमिनियम, मैग्नीशियम आपको दिया गया है। तो आयरन क्लोराइड में से आयरन को देखिए अलग नहीं करने वाली धातु आपको बतानी है। तो आपको देखिए इसको प्रश्न को करने के लिए सबसे पहले आपको धातु की सक्रियता श्रेणी आपको याद होनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको धातु की सक्रियता श्रेणी के ऊपर लेकर के चलता हूँ। तो ये देखिए हमारी धातुओं की सक्रियता श्रेणी की सीरीज है। यहाँ पर आप देख रहे हैं नीचे से ऊपर जाने पर धातुओं की सक्रियता जो है वो बढ़ती जाती है। जैसा कि यहाँ पर पोटेशियम, सोडियम, लिथियम यहाँ पर आपको लिखे मिल रहे हैं, तो हाईली रिएक्टिव हैं, ये बहुत ज़्यादा क्रिया करते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं रिएक्ट विथ वाटर, ये वाटर तक से क्रिया कर लेते हैं। लेकिन नीचे वाले जितने नीचे आप आते जाएंगे वो जो है हाईली अनरिएक्टिव हैं, मतलब जल्दी क्रिया नहीं करते हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है आयरन क्लोराइड जो है उसमें से आयरन को कौन अलग नहीं करेगा। तो सबसे पहले समझिए कि आयरन कहाँ पर है। देखिए आयरन जो इस सीरीज में यहाँ पर है, तो इससे ऊपर वाले जितने तत्व हैं वो हाईली रिएक्टिव हैं, मतलब आयरन से ज़्यादा रिएक्टिव हैं। तो इसके ऊपर वाले जितने भी तत्व हैं वहाँ पर से फिर आयरन क्लोराइड में से आयरन को अलग कर सकते हैं, क्योंकि आयरन से ज़्यादा एक्टिव हैं। तो अब देखिए तीन ऑप्शन में जो रखे गए थे, जस्ता रखा गया था, जस्ता इससे ऊपर है तो जस्ता आयरन को अलग कर सकता है, इसके ऊपर वाले आयरन को अलग कर देंगे और नीचे वाले अलग नहीं करेंगे। तो ऑप्शन में देखिए जस्ता रखा गया था तो जस्ता तो अलग कर देगा, एल्युमिनियम रखा गया, एल्युमिनियम इससे ऊपर है तो इससे रिएक्टिव होगा, वो आयरन क्लोराइड में से आयरन को अलग कर देगा। मैग्नीशियम रखा गया, इससे ऊपर ही है, तो ये देखिए यहाँ पर जस्ता हो गया, एल्युमिनियम हो गया और मैग्नीशियम हो गया, ये तीनों जो हैं वो आयरन से ऊपर रखे गए हैं सक्रियता श्रेणी में, इसलिए ये आयरन क्लोराइड में से आयरन को अलग कर देंगे। लेकिन आयरन से नीचे की देखेंगे तो आयरन के नीचे यहाँ पर आप देख रहे होंगे तो एक धातु रखी गई चांदी, सिल्वर रखा गया ना, तो सिल्वर जो है वो रिएक्टिव नहीं है, तो वो अलग नहीं करेगी, वो कम रिएक्टिव है। तो जितने भी आयरन से नीचे वाले हैं अगर वो ऑप्शन में आपको मिलेंगे तो वो आयरन क्लोराइड में से आयरन को अलग नहीं कर पाएंगे। यही मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूँ। इसका आप लोग एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये आपकी सक्रियता श्रेणी को याद करके चलना है, ऐसे क्वेश्चन इसी प्रकार से बनते हैं। तो समझ गए आप लोग, सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन होगा चांदी। चांदी को आपने देखा है ना, वो आयरन के नीचे है तो कम रिएक्टिव है, तो लोहे को विस्थापित नहीं करेगी। बाकी सब लोग लोहे को विस्थापित करके क्लोरीन से क्रिया करने का प्रयास करेंगे क्योंकि वो ज़्यादा एक्टिव हैं आयरन की अपेक्षा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, एक कुली देखिए सौ मीटर की दूरी 500 न्यूटन का भार उठाता है तो उसके द्वारा किया गया कार्य आपको बताना है। मैंने आपको सतर्क किया था ना कि जब भी आपसे कार्य पूछे ना तो कार्य को आप दो प्रकार से देखेंगे, कार्य कैसे हो रहा है। यहाँ पर देखिए कार्य जो है डब्ल्यू बराबर होता है एफ इंटू एस। अगर कार्य जो है सीधी डायरेक्शन में हो रहा है, नीचे की ओर हो रहा है, तब तो आप एफ इंटू एस लगा देंगे क्योंकि वहाँ पर कॉस थीटा जो होता है जीरो होता है, तो कोई दिक्कत नहीं है, कॉस जीरो जो होता है एक बन जाता है। लेकिन जब कुली किसी कार्य करता है तो कुली अगर किसी भार को ढोएगा तो अपने सर के ऊपर लेकर के चलता है, तो सर के ऊपर लेकर चलेगा तो कॉस जो होगा 90 डिग्री का एंगल बना लेता है, कॉस 90 डिग्री का एंगल बनेगा, तो कॉस 90 कितना होता है, कॉस 90 जीरो होता है। अगर कॉस 90 जीरो हो गया तो फोर्स आप कितना भी लगा लें, विस्थापन आप कितना भी कर लें, वर्क डन जो होगा वो शून्य हो जाएगा, क्योंकि कॉस जीरो तो सब कुछ जीरो, इसलिए उसके द्वारा किया गया कार्य जो होगा वो जीरो होगा। ये बात आपको ध्यान कर, ध्यान करके चलनी है कि एंगल कितना बन रहा है। जब भी कुली कहेगा ना तो वर्क डन जो होगा उसके द्वारा किया गया वो शून्य होता है साइंस की परिभाषा के अनुसार। अठारह नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी बांध से 19.6 मीटर नीचे स्थित टरबाइन व्हील में पानी गिरता है तो टरबाइन में पानी का वेग आपको निकालना है, जी का मान आपको दिया गया है। तो मोशन हो रहा है ना, तो मोशन में गति के तीन नियम है, तो कौन सा नियम लगाना है ये आप लोग डिसाइड करिए। देखिए बहुत से लोग कहते हैं सर एनटीपीसी वाला पेपर कराइए, मैंने कई बार आपको बताया एनटीपीसी जो आपका पेपर था, चाहे सीबीटी वन हो चाहे सीबीटी टू हो, ये नॉन टेक्निकल पोस्ट के पेपर थे। यहाँ पर साइंस के पाँच से छः ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे और जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो थ्योरेटिकल क्वेश्चन थे, न्यूमेरिकल क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे। अब ऐसा क्वेश्चन आपके Railway Group D में आएगा तो आप पुराने पेपर में अगर थ्योरेटिकल क्वेश्चन लगाने का प्रयास करेंगे तो कैसे आप इस प्रकार के प्रश्न करके आएंगे। अब यहाँ पर देखिए मोशन हो रहा है तो गति का तीसरा नियम लगाने का प्रयास करिए, वी स्क्वायर बराबर U square plus two G S, ये यहाँ पर लगेगा क्योंकि यू जो है अगर ऊपर से गिर रहा है तो प्रारंभिक वेग जो होता है वो जीरो होता है। जी का मान आपको दिया गया है नाइन पॉइंट एट दिया गया है, और एस आपको दिया गया उन्नीस पॉइंट सिक्स। यहाँ पर समझ गए, अगर 9.8 का 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये भी 19.6 बनेगा और ये भी 19.6 बनेगा। और ये we square है ना, तो अंडर रूट ले लीजिए, तो एक 19.6 बाहर निकल आएगा, 19.6 मीटर पर सेकंड जो आ जाएगा वो टरबाइन में पानी का वेग आ जाएगा। तो डिसाइड करना है आपको कौन सा आपको समीकरण लगाना है, तीनों को लिखना है, जो आपको दिया गया हो उसके अनुसार आपको तीसरे नियम से देखिए उत्तर आ गया 19.6 मीटर पर सेकंड, ये जो टरबाइन का टरबाइन में पानी का वेग होगा। दूसरा ऑप्शन सही होगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, इसमें देखिए आपको बताना है किसके साथ में शीतलन होता है, क्वथन, वाष्पीकरण, वायु भवन या फिर संघनन। इसका सही ऑप्शन होगा वाष्पीकरण। देखिए जब भी वाष्पीकरण होगा तो शीतलन का आपको एहसास होगा, एहसास होगा, ठंडक का आपको एहसास होगा। मान लीजिए जब भी आपका पसीना सूखता है, पसीना आता है ना, तो पसीना सूखता है, वाष्पीकरण पसीना का होता है, तो आपको ठंडक का एहसास होता है ना। जब भी आप कहीं परफ्यूम या सेंट लगाते हैं तो परफ्यूम या सेंट जब भी आप लगाते हैं तो आपको ठंडक का एहसास होता है, क्योंकि उसका वाष्पीकरण होता है। जितना तेज वाष्पीकरण होगा उतनी जल्दी आपको ठंडक का एहसास होगा, ठीक है। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा, वाष्पीकरण। तो वाष्पीकरण जो है वो शीतन के साथ होगा, जहां पर भी वाष्पीकरण होगा वहां पर आपको ठंडक का अनुभव होगा। बीस नंबर क्वेश्चन है, चांदी का घनत्व देखिए आपको दिया गया है टेन पॉइंट एट, पानी का घनत्व आपको दिया गया है तो चांदी का घनत्व आपको निकालना है। देखिए यहाँ पर आपको चांदी का आपेक्षिक घनत्व दिया गया है। कभी कभी आपसे एग्जाम में पूछता है कि आपेक्षिक घनत्व की यूनिट कितनी होती है, तो यहाँ पर आप देखिए टेन पॉइंट एट के आगे कोई भी यूनिट नहीं लिखी है ना, कोई भी मात्रक नहीं है, तो आपेक्षिक घनत्व का कोई भी मात्रक नहीं होता। ये बात याद रखिएगा, क्योंकि आपेक्षिक घनत्व किसी न किसी के सापेक्ष निकाला जाता है। अब देखिए चांदी का आपेक्षिक घनत्व क्या होगा, चांदी का आपेक्षिक घनत्व बराबर चांदी का घनत्व अपान पानी का घनत्व, पानी के सापेक्ष हम लोग निकाल रहे हैं ना, तो यहाँ पर देखिए चांदी का घनत्व आपको दिया गया है टेन पॉइंट एट और चांदी घनत्व आपको निकालना है मान लीजिए एक्स, और पानी का आपको दिया गया है दस की पावर तीन, तो एक्स बराबर क्या होगा, टेन पॉइंट एट मल्टीप्लाई दस की पावर तीन, इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा और सही ऑप्शन कौन सा आ जाएगा, सही ऑप्शन आएगा पहला वाला। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों का मल्टीपल कर दीजिए तो चांदी घनत्व आ जाएगा, सही ऑप्शन पहला वाला। तो फार्मूला आप जान गए, आपेक्षिक घनत्व बराबर होता है किसी भी तत्व का घनत्व और जिसके सापेक्ष लिया गया, मान लीजिए पानी घन, पानी के सापेक्ष है, पारा के सापेक्ष है, किसी के सापेक्ष ले सकते हैं, तो सापेक्ष वाले को मतलब कि जिसके सापेक्ष लिया गया उसको नीचे रखेगा और जिस धातु का घनत्व आपको निकालना है उसको आपको ऊपर रखना है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, क्लेमेडिमोनस निम्नलिखित में से किस वर्ग से संबंधित है? ये चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, चलिए बताइए।
ये क्लेमिडोमोनस जो है ये एक प्रकार की हरे शैवाल की प्रजाति है और इसके अंदर भी ढेर सारी प्रजातियां आती हैं। ये एक कोशिकी होता है और स्थिर पानी में लगता है, इसे हम लोग बर्फ की शैवाल भी कहते हैं। तो अगर एक कोशिकी है तो किसके अंतर्गत आएगा? प्रोटिस्टा के अंतर्गत आएगा। किंगडम जो है इसका वो प्रोटिस्टा के अंतर्गत क्लेमिडोमोनस को रखा जाता है। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला। तो जितने भी शैवालें हैं एक कोशिकी वाले, वो सभी को प्रोटिस्टा संघ के अंतर्गत रखा गया है। सही ऑप्शन दूसरा होगा। बाईस नंबर क्वेश्चन है, जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है ये आपको बताना है। ये वाला क्वेश्चन मैंने आपसे पिछले वाले सेट में पूछा था, बहुत लोगों ने सही उत्तर दिया। तो जिप्सम का रासायनिक सूत्र होता है कैल्शियम सल्फेट और साथ में दो जो पानी के अणु होते हैं। तो सही ऑप्शन कौन सा ऑप्शन होगा? सही ऑप्शन होगा लास्ट वाला। और मैंने साथ साथ आपसे पूछा था जब भी आप जिप्सम का रासायनिक सूत्र याद करें ना तो प्लास्टर ऑफ पेरिस पीओपी का फार्मूला भी याद करके चलिए। देखिए यहाँ पर जो होते हैं कैल्शियम सल्फेट के साथ में दो पानी के अणु होते हैं जिप्सम में, और प्लास्टर ऑफ पेरिस में कैल्शियम सल्फेट के साथ में वन बाई टू पानी के अणु होते हैं। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस को इस प्रकार से याद करिएगा। ऑप्शन में जो है इस दो को आगे की ओर ले आता है, ठीक है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है, ठीक है। तो वन बाई टू का जो दो था उसको यहाँ पर ले आएंगे तो ये भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला है, और वन बाई टू से लिखेगा तो वो भी प्लास्टर ऑफ पेरिस का है, लेकिन जिप्सम का सिर्फ यही फार्मूला है। तो इस प्रकार से दोनों फार्मूले आपके दिमाग में होने चाहिए। तेईस नंबर क्वेश्चन है, दर्पण समीकरण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है ये आपको बताना है। जो दर्पण का समीकरण है उसके संबंध में आपको बताना है कौन सा जो है इन चार ऑप्शन में से सही है, ठीक है। इसका सही ऑप्शन होगा दूसरा वाला ऑप्शन। देखिए दर्पण में क्या होता है, सभी दूरियां जो होती हैं ध्रुव से मापी जानी चाहिए। जैसा मान लीजिए ये दर्पण है तो इसका पोल जो होता है यहाँ पर होता है, ठीक है। जो जितनी भी दूरियां आपकी होती हैं वो सभी इस पोल से ही नापी जाती हैं, चाहे फोकस दूरी आपकी हो, चाहे वक्रता त्रिज्या हो, चाहे वस्तु की दूरी हो, ये सभी दूरियां जो होती हैं वो पोल से ही नापी जाती हैं। तो दर्पण समीकरण के संबंध में जो भी सही बात है इसकी सभी दूरियां ध्रुव से मापी जाएंगी। तो दर्पण के जितना इधर होगा ये माइनस होता है, इधर जो होंगे वो प्लस होगा। तो ये सभी बातें समीकरण में फॉलो होती हैं। दूसरा ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। चौबीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या एक वस्तु पर लागू असंतुलित बल का प्रभाव नहीं है? अब देखिए बल दो प्रकार के होते हैं, आप सभी जानते हैं, एक आपका संतुलित बल, एक असंतुलित बल। मान लिया इस प्रकार का कोई तिकोना है, आपने इधर से थोड़ा बल लगाया तो थोड़ा सा ये इस प्रकार से झुकेगा, फिर अपनी अवस्था पर आ जाएगा, ठीक है। इधर से आपने बल लगाया तो ये संतुलित हो गया ना, इसने अपनी गति में परिवर्तन नहीं किया, थोड़ा सा इसने परिवर्तन करके फिर से अपने स्थान पर आ गया। मान लीजिए कोई वस्तु है, इस प्रकार से आप इसमें बल लगा रहे हैं, कुछ लोग इसमें खींचने का बल लगा रहे हैं किसी वस्तु पर, कुछ लोग इसे बाहर की ओर, कुछ लोग अंदर की ओर, तो इसका जो परिणामी होगा वो मान लीजिए शून्य आ जाता है, तो वस्तु मोशन नहीं करेगी, वस्तु उसी स्थान पर रहेगी, क्योंकि संतुलित बल जो हो गया वो संतुलित हो गया, ठीक है।
असंतुलित बल में क्या होगा? वस्तु की गति में परिवर्तन हो जाएगा, असंतुलित बल का प्रभाव है। वस्तु की गति की दिशा में परिवर्तन होगा, ये बात बिल्कुल सही है। वस्तु जो है स्थिर अवस्था में परिवर्तन होगा, असंतुलित असंतुलित बल लगेगा तो वस्तु जो है मोसर करने लगेगी तो अवस्था में परिवर्तन हो जाएगा। वस्तु की गति में परिवर्तन के कारण नहीं बनता है, तो ये तो संतुलित बल का कारण बताया ना इसने, तो तीसरा वाला ऑप्शन जो होगा वो सही ऑप्शन होगा, ठीक है। संतुलित होगा बल लगेगा तो कोई वस्तु जो होगा उसकी गति में परिवर्तन नहीं होगा क्योंकि उसका परिणामी शून्य हो जाएगा। लेकिन असंतुलित होगा तो वो गति भी करेगी, दिशा में परिवर्तन भी होगा और स्थिर अवस्था भी नहीं रहेगी। तो यहाँ पर आपसे पूछा था प्रभाव नहीं है, तो तीसरा वाला ऑप्शन सही ऑप्शन होगा। तीसरा वाला क्वेश्चन है, एक ध्वनि स्रोत जो है वो 400 हर्ट्ज आवृत्ति और 2.5 मीटर तरंग दैर्ध्य की तरंगे भेजता है, तो ध्वनि तरंगों की चाल क्या होगी ये आपको बताना है। ये 25 नंबर क्वेश्चन है, आज का लास्ट क्वेश्चन है। चलिए, बहुत से कम लोग इस प्रश्न को करने का प्रयास करेंगे, अगर आप मेरे स्टूडेंट हैं तो इस प्रश्न को अवश्य करेंगे। आप लोग कमेंट बॉक्स में इस प्रश्न का उत्तर करने का प्रयास करिएगा, देखते हैं कितने लोग इस प्रश्न को सही कर पाते हैं। बहुत ही सिंपल फार्मूला लगेगा। चलिए नेक्स्ट वाले वीडियो में बताएंगे, अगर आपको नहीं आएगा तो नेक्स्ट वाले वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आपने इन 25 प्रश्नों में कितने प्रश्न सही सही करने का प्रयास किया है इसे आप बता सकते हैं। अगर आप 20 तक पहुंच रहे हैं इसका मतलब आपकी तैयारी बेहतर है और आप पढ़ रहे हैं। अगर 20 से कम है तो साइंस पर थोड़ी कमांड लाइए, हमारे पुराने वीडियोस देखिए, उसमें हमने 20 से 30 वीडियो या फिर 30 से 40 आपको वीडियो वहाँ पर देखने को मिलेंगे। और साथ ही साथ हमने फिर से आपको ये चौथा वीडियो नए प्रकार से कराना स्टार्ट किया है। तो 25 ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे और ये सारे क्वेश्चन इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए थे। किसी प्रश्न में डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। आज चार वीडियो पूरी हो गई हैं, तो हम चारों वीडियो को जो PDF है 25-25 प्रश्नों की, मतलब 100 प्रश्नों की PDF जो है वो टेलीग्राम चैनल पर भेज देंगे। टेलीग्राम के दो चैनल हैं, एक में आप लोग डिस्कस करते हैं, एक में हम आप, हम आपको PDF प्रदान करते हैं। तो दोनों चैनल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद। अपना स्कोर बताइएगा, इस प्रश्न का उत्तर बताइएगा। बीच में मैंने एक प्रश्न पूछा था, अगर आता हूँ तो, और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, ठीक है। शेयर करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग पहुँचेंगे और वीडियो को देखने का प्रयास करेंगे, ताकि जो हमारी मेहनत है वो सफल होगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।